आपको अपना लक्ष पता चल गया आपको अपना रिस्क लेने की शमता मालूम हो गई कितना निवेश करेंगे ये मालूम हो गया किस तरह के फंड में आप निवेश करेंगे आपको ये भी आइडिया हो गया उसके आगे क्या होता है अब निवेश शुरू करना है फंड चु बात करेंगे कि कैसे आप खुद अपने लिए फंड चुन सकते हैं total loss klar law देखना क esosटे बहुत मुश्किल नहीं है बाजार में 45 से ज्यादा फंड हाऊसे हैं जो आपको हजार से ज्यादा schemes बेच रही है तो उस 45 से ज्यादा माली जी की 50 पचास ब्रैंड में से आपने कुछ नाम सुने होंगे कुछ नाम नहीं सुने होंगे जो नाम आपने सुने हैं उसमें से कुछ बहुत ही ज्यादा जिसा आप फमीलियर होंगे आप वाकिफ होंगे उनसे आप उसमें से चार्ट लीजे कि किस कंपनी पे किस ब्रैंड पे आपको भरोसा ज्यादा है ठीक है तो आपने क्या देखा पहला क्राइटेरिया ब्रैंड कंपनी का नाम उसके बाद क्या उसके पास अब एक कंपनी के पास मान लीजे 100-200 स्कीम से बेचने के लिए आपको पता है कि आप लाज कैप में या फिर स्मॉल कैप में निवेश करना चाहते हैं तो आप आप जाके ढूंडेंगे कि कि इतने सारे लाज कैप के आपशन से यहाँ पर आपको मिल रहे हैं जितने भी हैं उसमें से टॉप पाँच कौन से है यह टॉप पाँच कैसे आप चुनेंगे उसकी रेटिंग देखके यह रेटिंग कहां आपको मिलेगी दो तीन चार आप्शन है आप चाहे तो वैली रिसर्च की साइट पे चेक कर सकते हैं मौनिंग स्टार की साइट पे चेक कर सकते हैं मनीकंट्रोल डॉट कॉम पे देख सकते हैं या फिर क्रिसिल के वेब साइट पे आप चेक कर सकते हैं इन चारो साइट पे आपको फंड्स की रेटिंग मिल जाती स्टार रेटिंग आपने चुन लिया उसमें से कि जरो ठीक है ये जो टॉप के चार स्टार रेटेड फंड है इनको हम कंसीडर करेंगे इसको हम देखते हैं अब आपको क्या देखना है चारों का आपको देखना है कि इनका पास्ट रिटर्न कैसा है मतलक पिछला performance कैसा रहा है तो पहली बाद जो fund जो scheme 5 साल से पुरानी है आप उसको चार दीजे कम से कम 5 साल पुरानी scheme होनी चाहिए ताकि आपको उसके performance का idea मिल सके 5 साल के performance में आप देखेंगे कितना consistent रहा है ये fund return देने में क्या यह पहले साल में कम दिया है, चौथे साल में बहुत ज़्यादा, पांचमे में कम, या फिर पहले दो साल में कम, तीसरे में ज़्यादा, चौथे में कम, पांचमे में ज़्यादा, यह ऐसा रिकॉर्ड है, या फिर यह शुरू से लेकर पांचमे साल तक consistent रहा है, return दिया है तो जो वैसे वाले फंड होंगे आप उसको चुनेंगे उसके बाद आप देख लीजिए फंड मैनेजर जब भी आप इन चारो साइट में से कहीं भी जाएंगे ना देखने तो वहाँ पर सारी डीटेल्स रहती है आपको मिल जाएगा फंड मैनेजर कौन है और उस फंड मै मैनेजर के बारे में भी आईडिया मिल जाएगा बाकी और क्या देखना है आपको टर्नोवर टर्नोवर क्या होता है कि कुछ-कुछ फंड मैनेजर क्या करते हैं कि स्टॉक में निवेश करते हैं शेयर में निवेश करते हैं और बीचते हैं करते हैं बेसिकली वह ट्रेडिं जैसा भी जो भी फांड जो भी शेर ले रहा है वो उसको रखता है कुछ वक्त के लिए वह हर दिंग नहीं खेलता है उस उन शेरों के साथ तो अगर टर्न ओवर सो परसंड के आज पास दिख रहा है तो उसको आप अवाइट कीजिए ज्यादा टर्न ओवर अच्छी बात नह करें यूं का मतलब है एसेट अंडर मैनेज्मेंट तो अब देख लिजिए अगर सौ से कम हैं तो आप उसको भी अवाइट कर दीजिए सौ से उसको करोड से कम है अगर एउयूं तो उसको आप छोड़ सकते हैं सौ से उपर वाले को कंसीडर कीजिए एक जरूरी चीज होती ऐसी एक्सपेंज रेशियो बेसिकुलिजि यह क्या होता है यह खर्चा होता है जिस फंड में आप नवेश कर रहे हैं तो अž и कमपनी को उसको मैनेज करने के लिए पैसे खचु करने पड़ते हैं तो वह खर्चा आप से कमपनी लेती है उसको expense Ratio कहते हैं तो आपने माल भ तक सारे चीजों को चाट-चाट के आपके पास 3 पंड आ गए या 2 पंड आ गए उसमें से दोनों का performance almost same है 20% या 15% दोनों का लेकिन एक का expense ratio धाई percent है एक का देर परसेंट तो मेरी सलाह आपको होगी कि आप जिसका कम है expense ratio आप उसको चुने एक बात और यहां पर आप ध्यान दीजे कि तीन option होते हैं आपके पास growth dividend reinvest और dividend payout आप growth का option चुने वहां पर growth मतलब return अच्छे होने के chance ज्यादा रहेंगे dividend reinvest भी वैसा ही कुछ काम करता है लेकिन यह थोड़ा complicated है उसमें मत पढ़ गया आप growth का option चुल लीजिए एक और बहुत जरूरी बात क्योंकि आप खुद से निवेश कर रहे हैं तो आप कभी भे regular plan मत लीजिए आप direct plan लीजिए direct plan का जो expense ratio है वो हमेशा कम होगा regular plan से और इसकी NAV इसका return हमेशा ज्यादा होगा regular plan से तो ध्यान रखिए growth option और direct plan लेना है क्या देखकर आप fund ना चुने मतलब आप सिर्फ और सिर्फ return या फिर जो भी हमने देख लेंगे की fund का performance क्या है हम तो बस इसी criteria पर फंड लेंगे नहीं ऐसे में आप से गलती हो सकती है शायद आपका फैसला गलत हो सकता है तो at least अगर आप खुद से निवेश कर रहे हैं खुद से निवेश कर रहे हैं खुद से फंड सेलेक्ट कर रहे हैं तो रिपीट कर रहे हैं लिख लीजिए इसको जिस ब्रैंड से फमीलियर है वो ब्रैंड चुने जिस पर भरोसा है आपको स्टार रेटिंग देखें मॉर्निंग स्टार क्रिसल या फिर वैलू रिसर्च या मनीकंट्रोल डॉट कॉम पास्ट रिटर्न पांस साल का क्या देखने के लिए कंसिस्टेंसी फंड मैनेजर के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिए टॉन ओवर हंड़ेट परसेंट है तो एकदम नहीं लीजिए एस अंडर मैनेजमेंट 100 करोर से कम है उसको आप साइड कर सकते हैं एक्सपेंस रेशियो कम है जिसका उसको आप प्रेफर कीजिए ग्रोथ लीजिए और डिरेक्ट प्लान लीजिए तो इस तरीके से आप अपने लिए फंड चुन सकते हैं जब आप यह फंड चुन लेंगे त सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल बीवेल्दी और आप अपने सवाल हमें चाहे तो रिकॉर्ड करके भी भे सकते हैं या फिर आप हमें कॉमें सक्षन में लेखिए इमेल कीजिए या फिर हमारे फेस्बुक पेज पर जाके करना वोजेख हमारा पह पर प्ली हमें अपने समये इसकते हैं नहीं तो